भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे दूसरे मैच में, ये मैच आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के इंदौर में खेला जा रहा है, होलकर ग्राउंड में। मैच शुरू होता तो फिर जिस तरीके से बारिश आती है तो लगभग सारे क्रिकेट प्रेमी एक बार हैरान होते हैं कि बारिश चलते लगता मैच कुछ समस्या आएगी या कुछ अड़चने आएंगे। लेकिन भाई साहब जिस तरीके से उसके बाद shubhmangill और sreyasayyar का बल्ला बरसा है ना, रनों की बरसात हो गई, चौके चक्कों की झड़ी लग गई, मानो जैसे आंधी तूफान में ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाज बहते नजर आ रहे हों दोनों के सामने। श्रेयस भैया को भी काफ़ी समय बाद आज बैटिंग देकर बड़ा अच्छा लगा और उन्होंने सुनिश्चित किया कि टॉप फोर वर्ल्ड कप में अपनी वो जगह बनाएंगे। नो डाउट बहुत बेहतरीन पारी श्रेयस अय्यर ने भी खेली। अगर अय्यर की बात की जाए तो जिस तरीके से श्रेयस अय्यर ने नब्बे गेंदों पर एक सौ पाँच रन बनाए, इस दौरान श्रेयस के बल्ले से ग्यारह चौके और तीन छक्के निकले। वहीं बात की जाए प्रिंस ऑफ इंडिया की तो यानी कि shubhmangill की आप साफ तौर से जान सकते हैं कितने बेहतरीन फॉर्म भी इस समय वो चल रहे हैं। shubhmangill के बल्ले से एक और शानदार शतक देखने को मिला यहाँ पर। shubhmangill ने भी ताबड़तोड़ सत्तानवे गेंदों में एक सौ चार रन की पारी खेली, जिसमें छः चौके और चार छक्के शामिल रहे। आखिर प्रिंस ऑफ इंडिया आज तो इंदौर में खेल रहे थे, फिर जो मैच जब वर्ल्ड कप का पाकिस्तान के खिलाफ जब मैच होगा अहमदाबाद में, जहां पर अहमदाबाद में shubhmangill मानो जैसे रन नहीं मारते, जैसे लगता कि रनों की बरसात करते हैं, तो आप सोचिएगा कितना बेहतरीन नज़ारा वो होगा। लेकिन ओवरऑल आप बात करेंगे जिस, जिस तरीके से suryakumaryadav ने भी आज यहाँ पर दिखाया कि टीम मैनेजमेंट ने उनके ऊपर जो भरोसा जताया वो बिल्कुल सही जताया है। बात की जाए suryakumaryadav की तो suryakumaryadav ने एक बेहतरीन पारी खेली, यानी कि आप ये क-, ये भी कह सकते हैं कि उन्होंने बढ़िया फिनिश किया सैंतीस गेंदों में बहत्तर रन बनाकर। इस दौरान suryakumaryadav के बल्ले से छः चौके और छः छक्के निकले। बात की जाए कप्तान klrahul की तो राहुल के बल्ले भी आज बेहतरीन चले, यानी कि जब शुरुआत अच्छी आपकी होती है तो उसका अंजाम भी बढ़िया होता है, ये हर किस हर कोई कहता है। klrahul ने भी एक कप्तानी पारी खेली, अड़तीस गेंदों में बावन रन, तीन छक्के और तीन चौके की मदद से। अगर बात की जाए जिस तरीके से इस मैच में दो शतक लगे और दो अर्धशतक लगे, तो ओवरऑल जो तीन सौ निन्यानवे रनों का टारगेट मिला है ऑस्ट्रेलिया को, उसमें ऑस्ट्रेलिया कितना सक्सेस होती है ये भी काफ़ी अहम होगा, क्योंकि इंदौर का जो पिच है होलकर स्टेडियम में जहां मैच खेला जा रहा है उस पिच पर ज़्यादातर रन ही बनते हैं। लेकिन जिस तरीके से कैमरून ग्रीन की पिटाई होती है वो काफ़ी निराशाजनक था। जी हाँ, कैमरून ग्रीन ने अपने गेंदबाजी से उनका शतक लग चुका है, यानी कि कैमरून ग्रीन की अगर बात की जाए तो दस ओवर में एक सौ तीन रन देकर दो विकेट लिए। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो इसमें जॉश हेजलवुड ने पहली सफलता दिलाई, जॉश हेजलवुड को एक विकेट मिला और वहीं एडम जाम्पा को भी एक विकेट मिला और सीन एबॉट जो ऑस्ट्रेलिया के ऑस्ट्रेलिया के जो ऑलराउंडर हैं उनको भी विकेट मिला। लेकिन कहीं न कहीं जिस तरीके से टॉस जीत कर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया, वो कहीं न कहीं फैसला थोड़ा गलत था। अब आज डेट में पैट कमिंस उनके साथ नहीं खेल रहे हैं जो ऑस्ट्रेलिया के कप्तान हैं, यानी कि उनका बॉलिंग लाइनअप भी थोड़ा कमज़ोर था। लेकिन बैट्समैन उनके पास बड़े अच्छे अच्छे हैं, स्टीवन स्मिथ हैं, डेविड वार्नर हैं और कैमरून ग्रीन भी बढ़िया फॉर्म में हैं, लबुशेन भी बढ़िया खेलते हैं। तो काफ़ी रोमांचक होने वाला मैच, ये मैच लगभग कुछ नहीं तो अभी थोड़ी देर में शुरू हो जाएगा और आप सब इसका आनंद जरूर लीजिएगा।